Hello friends, welcome back to my channel. आज की एक ब्यूटीफुल केक की वीडियो के साथ साथ मैं तीन बातें आपको केक से रिलेटेड ऐसी बताऊंगी जो आपको बहुत ही काम आने वाली हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो ये केक का बेस बनाकर मैंने पहले से ही रेडी कर लिया था और ये बेस मैं बनाती हूँ प्रीमिक्स से। तो सबसे पहली बात आप ये याद रखिए कि अगर आप केक बनाते हैं तो केक बोर्ड के नीचे या गीला रुमाल या फिर गीला कागज़ कुछ भी रख लीजिए। इससे क्या होगा कि आपका केक बोर्ड जो फिसलता है ना बोर्ड इस इस तरीके से वो फिसलेगा नहीं। और दूसरी बात आप ये ध्यान रखिए कि अगर जो चीनी पानी से आप सोक करते हैं ना, वो चीनी पानी से सोक ना करके जो जिस फ्लेवर का केक बना रहे हैं उसके क्रश को पानी में मिला लीजिए और उससे अच्छे से सोकिंग करिए और जिससे केक का स्वाद जो है एकदम बढ़िया आएगा। बेकरी से जो केक आप लाकर खाते हैं ना, उससे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा उसका स्वाद, क्योंकि बेकरी वाले जो हैं चीनी पानी के घोल से सोकिंग करते हैं और जब आप क्रश के साथ उसकी सोकिंग करेंगे ना तो उसका कमाल का स्वाद आएगा। एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। और उसके बाद मैंने अच्छे से तीनों लेयर को असेंबल कर लिया है और अच्छे से क्रीम लगा के इसको अच्छे से कर लेंगे क्लीन। क्लीनिंग के लिए अगर आप अगर एक बिगनर है तो इस तरीके से पाइपिंग बैग में भर के क्रीम को लगाइए ना, इससे बहुत आसानी से रहती है और एक बराबर क्रीम सब जगह पे लगती है, तो आपको क्लीनिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप डायरेक्ट स्पैचुला से लगाएंगे ना तो उससे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि क्रीम कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम लग जाएगी, उससे क्लीनिंग अच्छे से नहीं हो पाती है। साइड में मैंने इस तरीके के स्क्रैपर से ये देखिए डिज़ाइन बना दी है। और एक और बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी, जब आप इस तरीके की फ्लावर वाले डिज़ाइन बनाते हैं ना तो आपको ना हर बार को नोज़ल, ये नोज़ल में जो क्रीम एक्स्ट्रा निकल आती है ना, उसको साफ़ कर लेना है कपड़े से। तो ये गीला कपड़ा है मेरे पास और हर बार जब मैं फ्लावर बनाऊंगी ना तो उसको नोज़ल को साफ़ कर लूँगी, जिससे क्या होगा कि डिज़ाइन जो हम बनाएंगे ना वो एकदम परफेक्ट बन के आएगा और एक्स्ट्रा जो क्रीम निकली होती है ना, इसी से हमारा डिज़ाइन ख़राब हो जाता है। तो इस बात का अगर आप ध्यान रखेंगी तो एकदम बेकरी के जैसी आपकी भी केक की फिनिशिंग आएगी। ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लाती रहती हूँ अपने चैनल पे। और अगर आप चैनल पे नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल पाए। फिर मैंने एक पाइपिंग बैग में भर लिया है वाइट वाला क्रीम और उससे मैं ये छोटे-छोटे स्टार्स बना रही हूँ। तो आप देख ही सकते हैं कि हमारे केक का लुक कितना प्यारा लग रहा है। और पहले भी मैंने केक के बहुत सारे वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड किए हुए हैं, आप जाकर बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं। और ये देखिए हमारा केक कितना प्यारा लग रहा है। यहाँ पे ग्रीन कलर की थोड़ी सी लीफ बना रही हूँ। रोज़ेस हैं तो रोज़ेस में लीफ बना देंगे ना तो एकदम रियल वाला लुक आएगा इसका। तो ये जो केक बनवाया था वो बनवाया है किसी ने Anniversary के लिए। तो Anniversary के लिए इस टाइप के केक्स जो हैं बहुत ही प्यारे लगते हैं। और ये है हमारे केक का फाइनल लुक। और जैसा कि आपको पता है कि केक बनने के बाद मैं इस पर सिल्वर डस्ट करना बिल्कुल नहीं भूलती हूँ, क्योंकि जब इस पर शाइनिंग आती है ना केक पे, तब मुझे सबसे ज़्यादा खुशी मिलती है। और आप देख सकते हैं इस केक की शाइनिंग। केक की ऐसी बहुत सारे डेकोरेशंस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.